सुनो, तुम्हें नेक रस्ते पर चलना चाहिए, बुराई से बचना चाहिए, वो बात नहीं करो, वो काम मत करो, जो अल्ला को पसंद नहीं। ये नसिहत की जाती है, सुकी गई, अब जिसे नसिहत की गई, उससे फिर कोई गलती हो गई, और फिर से कोई गुना जानते भूचते भी हो गया। कहा था चोरी ना करना अच्छी बात नहीं है बस वही बस पैसे पड़े देखें किसी के तो बहुत रोका खुद को मगर उठा लिए कुछ आदत पड़ी है कुछ मजबूरी भी अब फिर पता लगा किसी खैर खवा को तो इसने फिर से नसीहत की कि तुम्हें कितनी बार समझाया है कि अल्ला पाक ने जिस काम को ना पसंद किया है उसको क्यों करते हो क्यों नफस की बाते मानते हो काल लुक्सान में पड़ जाओगे अल्ला हर वक्त देखता सुनता है अल्ला हर शैपे कादिर है तो आगे से जवाब आया के तो ठीक है और अल्ला जिसे चाहे सिदे रास्ते की हदायत करता है क्या तुझे मालूम नहीं कि आसमानों और जमीन की सल्तनत अल्ला ही के लिए है वो जिसे चाहे अजब दे और जिसे चाहे बखश दे और अल्ला सब चीजों पर कादिर है असल में जी जो तकदिर में लिखा होता है न वही होता है इंसान के साथ。 और आपने वो हदीस नहीं सुनी, حضرت मुसा लिह सिरम और अदम अलिह सिरम के दरमें जो बात हुई, जब मुसा ने कहा कि ऐय आदम, आपकी गलती की वजह से, और सारे लोग सारे इनसान आजमाईश में पड़ गए तो आदम अलेहिस सलाम ने आगे से फरमाया कि ऐ मुसा आप मुझे उस बात पर क्यों जाम देते हैं जो मेरे नसीब में मेरी पदाईश से 40-50 हजार साल पहले लिख दी गई थी तो ये जो सब होता है ये सब होता नसीब में लिखा इसमें इनसान का क्या जोर है तो बेहन भाईयो वेटे बेटियो कुछ ऐसी ही सूलते हाल के तकदीर के मामले में सब लिखा है अब सुनिए इसका जवाब बेशक अल्ला पाक ने ये बात कुरान में कही और कई मकाम में फरमाया के वो जो चाहता है कर सकता है वो हर शैपर कादिर है वो चाहे तो कोई पता इधर से उधर नहीं हो सकता वो चाहे तो कोई काफिर नहीं रहे मगर उसने ऐसा नहीं चाहा क्योंके ये उसकी मश्यत नहीं क्योंके अल्ला पाक ने फर्मा दिया ये भी कुरान में कि इसलिए ऐसा नहीं चाहा रबने क्योंके अल्ला फर्माते हैं सुरह दहर जिसे सुरह इनसान भी कहते हैं कि हम इसकी यानि इनसान की आजमाईश करना चाहते थे पस हमने उसे सुनने ओला देखने वाला बना दिया ये खूदिया अता कर दी और बेशक हमने उसे रास्ता दिखा दिया या तो वो शुकर गुजर है और या ना शुकरा बेशक इंसान की फित्लत में अच्छाई और बुराई का इल्म रख दिया गया और उसे अपने किलाम के जिरी भी अच्छा और बुरा रास्ता समझा दिया गया कि अब चाहें अमल करो या ना करो ये तुम्हारी मर्दी है और तुम पे जोर जबर्दशती नहीं के नेकी करने के लिए या बुराई करने के लिए ताके तुम अपने अख्तियार से जो अमल करना चाहो सो करो और फिर उसी अमल के नतीजे में तुम्हें जजा या सजा मिलेगी क्यूंके अगर जबर्दस्ती नेकी करवाई जाए जबर्दस्ती गुना करवाया जाए तो सजा और जजा का जवाद ही नहीं रहता लापाक ने समझा दिया इनसान को कि जूट बोलना गलत है मगर जब तुम या मैं हमें से कोई जूट बोलता है तो वो अल्ला मु के अगे हाथ नहीं रख देता वो चाहे तो रख सकता है जबान बंद कर सकता है मु बंद कर सकता है मगर पिर आजमाईश का जवाज ना रहे अब आईए दूसरी बात पे कि हज़रत आदम अलहिस्सलाम ने हज़रत मुसा अलहिस्सलाम से कहा कि जो काम मेरे नसीब में मेरी पैदाश से चालीस हजार साल पहले लिखा हुआ था उस अमल में मेरा क्या कसूर अगर ये इलफाज हज़रत आदम अलहिस्सलाम ने फरमाई तो फिर अल्ला पाक ने कुरान में ये बात क्यों फरमाई फिर आदम ने अपने रब से चंद कलमात हासिल किये फिर उसकी तौबा कबूल फरमाई बेश्चक वो तौबा कबूल करने वाला महरवान है अगर आदम अलहिस्सलाम की गलती कोई ना थी वो काम उन से सरजद हुआ था जो के हजारों साल पहले मकदर में लिखा था तो फिर माफी किस बात की मागी गई ये कह देते के मेरे तो नसीब में यही लिखा था लापाक अभी तो पहले इनसान थे वो कोई और भी साथ ना था सवाई भी भी हुआ लहिस्सलाम के कोई और मौजूद ना था अगर तू चाहता तो ऐसा ना होता ये कह देते तूने चाहा है तो गलती हुई मेरी से तूने चाहा कि मैं गलती करूँ तूम उसे गलती हो गई वरना ना होती तो अल्ला पाक ऐसी बातों के बारे में फरमाते हैं जिन में गलतीया करके गुना करके बात किसमत पे उल्टा दी जाए यानि साफ बच जाओ बात सारी रब पे डाले दो यानि इनसान तो फिर मकमल मासूं हुआ ना अच्छाई करने पे इसका कोई अख्तियार के वो गलती नहीं करना चाह रहा था मगर अल्ला ने जहन्नम भरना है तो अपनी मर्जी के बंदे चुनकर उनसे गुना करवा देता है और मर्जी के बंदे ही चुनकर उनसे ने किया करवा देता है क्योंके तकदीर का मामला है और मैं यकीन के साथ कह सकती हूँ के ये रवायत जो हजरत मुसा लहिस्सलाम और हजरत आदम लहिस्सलाम उनके मतलिक बेयान हुई और जिकर किया गया कि हजदूर पाक ने फर्माया है उनका मुबारिक नाम शामिल कर दिया गया तीनों बरकजीदा बजर्ग तीनों बड़े पिगंबर उनका नाम शामिल कर दिया गया तो ये सरासर शरारत है शेतान सिफ्त लोगों की उन लोगों की जानिब से जो अल्ला के नजाम को कमजोर बना कर पेश करना चाहते हैं ताके जितनी भी बड़ी कौमे हैं इसलाम की पहले एहले किताब भी सब गुमरा हूं ये बात मैं इतने बसूख से और यकीन से इसलिए कह रही हूं कि अब जरा अल्ला के कलाम से ये अगली आयात मुलाहजा फरमाएए अब मुश्रिक कहेंगे कि अगर अल्ला चाहता तो ना हम और ना हमारे बाप दादा शिर्क करते और ना हम किसी चीज़ को हराम करते इसी तरह इन लोगों ने जुटलाया जो इन से पहले थे यहां तक कि उन्हों ने हमारा अज़ाब चखा यानि मुश्रिक अल्ला से शिर्क करने वाले उसके हुकमों के ना फरमान उसके आयाद जुटलाने वाले जब उन्हें नेकी का हुकम दिया जाता है तो जब कोई जवाब नहीं बन पाता अल्ला की हर दलील के सामने वो ला जवाब हो जाते हैं तो आखरी पेंतरा आखरी हरवा क्या रह गया यही के कह दो अगर अल्ला चाहता तो पिर हम गुना ना करते अगर अल्ला चाहता तो पिर हम गुनागार ना होते यह तो हमारी तकदीर में पहले से लिखा था लहाजा हमें नेकी करने का मत को अरे ये बातें तो तुम पढ़ लो पराणी रवायात में भी वहां भी लिखा हुआ है जो बेअमल लोग थे और लोगों को हटाने के लिए अपनी बातों में वजन पैदा करने के लिए उन्होंने रवायात में गलत रवायात भी शामिल कर दी और कुरान क्योंके नाजिल हुआ रसूल खुदा मुहम्म्मद मुस्तफा सल्ल लाह अलिह वालिह वसल्म पर ये आयत उन पर उतनी जिन में लोगों ने ऐसी बात का सहारा लिया अपनी गलतियों को इस परदे में छुपाने की कोशिश की के नसीब में यही लिखाता हमारे अल्ला चाहता तो ऐसा ना होता तो ये कहने वाले अल्ला के अजब का शिकार हुए और होंगे तो क्या अल्ला की रसूल सल्ल लाह वालिह वालिह वसल्म ऐसी बात को तरजी देते कि आदम मुसा से जित गए क्योंके तकदीर में ये गलती करनी लिखी थी तुम दुनिया वालों को तो ये बात कहकर धोका दे सकते हो मगर अपने रब को नहीं क्योंके उसने साफ वाजिया रोशन आयात ये पेगाम तुम लोगों तक पहुँचा दिया है और ऐसी रवायात सिर्फ इसलिए लोगों तक पहुँचाई गई ताकि अल्ला के कानून से गुमराह किया जा सके मखलुक खुदा को नाम इस्तेमाल करो हदीस का और जो मर्जी कह दो यहां कौन सा किसने कुरान से तहकी करनी है लगा दो सब को तकदीर के पीछे के उलजे रहें खुद में के जो हो रहा है वो खुद ही हो रहा है तो अल्ला रब लजजद खुद भी हिकमत वाला है उसका कोई काम बिना हिकमत के नहीं उसने अपना हर हुकम हर काइदा साफ वाजिया रौशन आयतों में बता दिया के तुम्हारे अमल अच्छे या बुरे जो करते हो उसका तुमें इक्तियार है और किसी भी बात पर इतिमाद करो या ना करो हदीश को मानो या किसी को मानो इवन तब मानो जब उस बात की तहकी कर लो तो मर्जी है तुम्हारी जो रास्ता चुनो और बेशक अल्ला को क्यामत तक होने वाले हर वाकिया का पहले से इल्म है उसे मालूम है कि कल मैंने क्या खाना है कल मैंने क्या काम करना है अच्छा काम है या बुरा है उसके इल्म में है मगर वो मुझे जबरदस्ती ना रुकेगा ना जबरदस्ती करवाएगा ये उसने मुझे पे छोड़ा है के मैं क्या काम करती हूँ अपने आमाल के साथ तो आमल के हुकमों को उसके आयतों को पहचानो अल्ला हिक्मत वाला है और हिकमत के अमल को ही कबूल करता है अकल को कबूल करता है वो तुम्हारा हर अमल अकल के मेयार पर परकता है तो उसको बे अकली दिलीलों से तुम मतासिर नहीं कर सकोगे वो रब है वो दुनिया नहीं दुनिया के लोग नहीं जिने कुछ भी कहकर बहला फुसला दिया जाए तुम अपने ही लिए अपने रास्ते तंग कर रहे हो किसी को कोई फर्क नहीं पड़ने लगा गल्बता जो तुम्हारी बातों के पीछे लगते हैं जो गुमराही में पीछे लगते हैं उनका अंजाम तुम्हारे जैसे शेतानों के साथ ही होना है जो लोगों को गल्त राह दिखाओगे तो अब वो दोर नहीं कि जिसने जो कह दिया सो मान लिया अकल इस्तमाल नहीं की तो मामला हसारे में चले जाना है नतीजे उल्ट जाने है आखरत खराब हो जानी है तो संभलो बेटे बेटियो बेहन भाईयो संभलो अपने रास्तों को पहचानो अपने अमलों को अल्ला के रास्ते पर चलाने की कोशिश करो इसका तुम्हें इख्तियार है तुम जानते हो इसका तुम्हें इख्तियार है खुद को धोका मत दो शेतान के धोके में आकर यह नहीं यह सब तकदीर है यह सब बातों से निकलाओ ताकि अल्ला असानिया फर्माए तुम पे भी तुम्हारी नसलों पे भी फी एमान अल्हा